हेलो फ्रेंड्स मैं मीनू आपका सौगत करती हूं आपके पहरे इस यूटिब चैनल स्टडी विद मुशायद में कैसे आप सभी लोग आई वेश अच्छे हों अच्छे से अपनी स्टडी कर रहे हैं कैसे चल रही है स्टडी आप लोग इस बताइए आप लोग तो कोई कमें पढ़ा रहे हूं करते तो बताते रह हैं मुझे मालम है यहां पढ़ा रही हूं जो भी कमी आप लोग को म्या उसको आपको पı मंशे कि और कि को लिए sufficient है इससे जादा पॉलिटी के questions जो मैं आपको पढ़ा रही हूं इसमें इसके अलग कहीं भी नहीं जाएगी ठीक है तो आप लोग उसमें एक सब्सक्राइब पॉलिटी और मैपिंग जो आप लोग को मैं करा चुकी हूं वह आप देखिए और आगे भी मैं कराऊंगी ठीक है तो इन चीजों को आप लोग देखते रहें अच्छे से पढ़ाई को पढ़ाई की तरह नहीं एक खेल की तरह लीजिए एंजॉय करके पढ़िए तो पढ़ा सामावाद की माज इस तरह चीक अपर नॉश्य की परिशैन वह तेसी हएज समाज में से उस परेशान outfits थरोह थैने यारा मेरी सी बाद कट रही है ये है और उच्छे होंगे टीका है Ёए मतलлось जो बहुआ तो सकता है कि दुनिया में बहुत से ऐसे लोग है आप जैसे स्थिती में आज खड़े हो आपको नहीं पसंद्य हो सकता है बहुत से लोग वह पानी के लिए भी आज संघर्श कर रहे हैं ऐसी जिन्दी की जीना चाहते हो तो दुनिया में हर तरीके के लोग हैं उनके साथ अलग-अलग तरह की परिस्थितियां हैं तो इसलिए आप जैसी भी जी रहे हैं उसे नाराज मत हो यह खुश रहे कि हां अगर आप उससे संतुस्ट नहीं है तो आप यह सोचे कि हां मैयारे से मैं अभी बहर अच्छे से जी रहा हूं यह जी रही हो और आगे और अच्छे से अपनी लैफ को जो है वह इंजा हो या करूगा करूंगी तो कभी जिंदगी से नाराज भी थी तो क्यों क्योंकि जिसक़ने का दाइरह है कि बॉड़ीए और फिर जो है वो अपनी एजूकेशन को अपनी चीजों को आगे बढ़ाईए देखिए जिन्दकी जीने में कितना मज़ा आता है यार यह जिन्दकी बहुत फूबसूरत चीज है आप इसको जरा जरा सी चीजों पर परिशान हो जाना कि आरे यार पेपर है यह कोई भी परिशानी इसलिए है कि हम उसका कोई solution ढूड़े क्योंकि जब हम उसका कोई solution सर्च कर लेते हैं और उस परिशानी को खत्म कर देते हैं तो उसके बाद जो रिलैक्स आता है ठीक वह बहुत ही जादा अच्छा फील कराता है में तो वह क्या होता है यह जिन्दगी में यह त चुझा करी तो एक क्या अट लगा को पूछा लवं आखे यार मसत है बहुत मसत बदाव तो सामने वाले को भी लगार है यह इतना खुश है तो में भी खुश नहीं रहूं तो इस तरीके से हेंजॉय करिये खुद्द भी करिए सामने वाले को भी कराईं लिक पूजने प्षिछी वीडियो मैंने आपको राश्पती बढ़ायते भारत के राश्पती कैसे होते हैं कैसे उनका निर्वाच्छन होता है उसका मंडल कैसे होता है ठीक किस आटिकल के तहर्त उनकी शपत है किस में महावी हो गई यह सारी जीज़ें जो है मैंने आपको पढ़ाइं अपरास्ट पति का जो पद होता है वो देश का दूसरा सर्वोच पद होता है प्रत्थम सर्वोच पद कौन सा होता है रास्ट मत नगरिक Miss Yakर रास्ट पती जो पद है वगाएं वह आमैरिका के अप्रास्ट-पती जिसके हैं, भी खास काम नहीं होता इंडिया में प्रियुत भारत सब्सक्रेंट और ये भी भाग 6-fy एस नाहीं तक है लिपनीट क। और हम देखते हैं कि क्या है इस में संविधान में उप्रास्ट पती से संबंदर प्रावदान अमेरिका के संविधान से लिया गया यानि कि जो मैं आपको बता चुकी हूं कि उप्रास्ट पती का पत जो है वो अमेरिका के उप्रास्ट पती की तरज पर बनाया गया है और यह भाग 5 में है अनुच्छे 63 से लेक राचन हुआ क्या कैसे वह इतने बीच में इनके आर्टिकल गूमते रहेंगे ठीक है कभी कोश्चन आ जाता है कि राष्ट्रपती या प्रदान मनती है जो भी है मतलब किस से कितने बीच में हैं तो इस तरीके से महां आपको इसलिए बता रहे हुए तो हम देखते हैं सबसे पहले अर्टिकल 63 जिसमें कहां है भारत का एक उप्रास्टपती होगा यानि कि भारत का एक उप्रास्टपती और अगर आगर किसी को भी हम उप्रास्ट पती चुलते हैं ठीक है तो वह आटोमेटिकली राज्य सवा का सवापती बन जाएगा ठीक है उपराश्पती संसत के किसी भी सदन का सदस्त नहीं होता यह बात तो मैंने आपको राश्पती में भी बताई थी राश्टपती जो होता है वो संसत के किसी भी सदन का सदस्त नहीं होता है लेकिन उसके पास अहर कड़ होनी चाहिए सनसत के सदस्य के लाइक तभी तो वह उसका जो है वह लीट करेगई ठीक है अब जैसे keeping में नहीं होताहां अब उसमें पूछ लेकर क्यों नहीं होता दा है कहते हैं रिजर्व है आरक्षित होता है किसके लिए उपराष्ट पती के लिए जो लोग सवा का स्पीकर होता है में ली उसको जो पाइटी जीत कर आती है उनमें से चुना जाता है उसको बना जाता है लेकिन जो राज सवा का सवापती होता है वो कहीं से चुन कर नहीं बनाय किया उसे यह गिफ्ट में मिल जाता है तो इस चीज को याद रखिएगा ठीकिल 65 राष्टपती की अनुपस्तिती में उपराष्टपती कारवाहक राष्टपती होगा अगर राष्टपती है देश का वह कहीं मतलब छुट्टी पर है बीमार है या कोई भी दिक्कत है कि वह अपना काम नहीं कर पा रहा है तो उसकी अनुपस्तिती में कि उपरास्टपती यह वह वह कारवाहक राष्टपती के रूप में कार रहा होग होगा तो उससे सारे बितन रास्ट पती को मिलते हैं उसी तरीके से मिलेंगे और वह जो भी नियम कानून बनाएगा उसके हटने के बाद भू हटेंगे नहीं वह वैसे ही माने जाएंगे इस चीज़ को याद रखिएगा कोशन आ जाता है कि अगर कोई अगर उपरास्ट यदि उपरास्ट पती एक राहा है तो उसके पद से हटने के बाद जो नियम कानून वह पास करता है या बनाता है क्या वह भी परिवर्तित हो जाएंगे तो इसका अंसर होगा नहीं क्योंकि वह कानून या अध्यादेश जो भी चीज़ें वह बन चुके होते हैं ठीक है तो वह परिवर्तित नहीं हो में가요 उपरास्टि पती कारवाग कारवाग कि करेगा किजा किता अज कारवाग आज पती के रूप में उपरास्ट पती की संव … fed घर यह वर्णन है तो किसमें 65 महिं अधिकता मवदी कि इस तरीके से स्व… आप राष्ट्पती कार सकता है लेकिन 6 महीने के भीतरी जो है वह बना दिये जाता है चैंख मेनेक इस दोरहन राषट पती का चुनाओं करा लेना निवारे होगा और उपरास्ट पती के योगता इसमानी शकतियां बेतन विशेश अदिखार प्राप्त होगे अब आप लोग को समझ में आ गया होगा ठीक है फिर हम बात करते हैं आर्टिकल 66 जिसमें उपराश्ट पती के पद की योगता और निर्वाचन के बारे में बात किये गई है तो सबसे पहले योगता क्या होना चाहिए सबसे पहली बात क्या है भारत का नागरे को आप किसी भी पद पर जा रहे हो कुछ जा रहे हो तो यह तो सबसे इंपोर्टन जीज़ें कि वह वह वंदा उस देश का नागरिक होना चाहिए दो 35 वर्ष की आयूं पूरी कर चुका राश्टपती के लिए क्या है तो अपने या तो सारे 60 प्लस उलें यह बनते हैं अब इदक तो रास्टपती ऐसे बंते थे पहले कि शायद वह रश्टपती भवन विपूरा ना नहीं रहती थी ठीक है आप तो तब भी कुस टाम से ठीक थाक आ रहा है जो घूम लेते होंगे क्योंकि पहले तो जो राष्टपती बनते थे मतलब मैंने अपने जब से पढ़ना स्टाइट किया या समझा तब देखा तो राष्टपती लोग का यह हाल होता था या मतलब वो लोग जोते इतने ज़ादे होते थे मुझे नहीं लगता पूरे राष्टपती बहुत बढ़ी जगे में बना हुआ है और उसमें जो है ना किया बोलते हैं उसको अची वेड़ा तो फूलों की घाटी सजाई जाती है वहाँ विभिन प्रकार के बाष्टे मतलब वह हैं किया भूलना चीह व्यारी वगैरा तो वह इस तरीके की जो है वह किया तरह वह लगाते हैं गया फो पंवेटी की वेज़े से लेकिन यह जनवरी फरवरी के टाइम बहुत है अच्छी अती है कभी कोई जाय तो देखिएगा धैली में ठीक है बहुत है शुन्दर है यार वहां जो मतलब फ्लाइब हैं बहुत सुंदर बहुत जादा और बहुत सारी वैराइटी है बहुत सारी वैराइटी आपको गुलाब भी बहुत तरीके का मिल जाएगा ठीक है गेंदा है गुलाव यह तो नॉर्मल है वहां पता नहीं किस-किस कश्मीर में जो चीज फूल खिरते हैं वह भी आपको वहां मिल जाएंगे दुनिया बर की चीज मतलब फूल आपको वहां देखने को मिलेंगे और एक से एक सुन्दर फ्लाट थोड़ा जादा बोले पर यह जब आप आप आपभी दहली जाएं आपको कभी मौका मिले तो जाके दर्ब देखियोगा जरूर ठीक है हम आगे बात करते हैं तीन हमेंगे दिखते हैं राजसवा का सदस निर्वाचत होने के योग यानिकि उपरास्ट पती जो है वह और राज सवागा सदस निर्वाजित होने के योग उसमें अहरताएं हों कि वह राज सवागा सदस बन सकता है निर्वाचन के समय किसी प्रकार के लाब के पदपर न हो और 15,000 रोपे जमानत राशी देनी पड़ेगी इसके 20 प्रस्तावक होंगे 20 अनुमूदव होंगे 15,000 की राशी उने भी थी 15,000 की राशी उप्राश्टपती को भी है लेकिन यहां 20 अनुमूदवादा को 20 प्रस्तावक हैं यह डिफ्रेंस है इसका ध्यान न कियेगा अब वोप्राश्टपती का निर्वाचsystem कैसे होता है आहिए हम लोग देखते हैं। वोप्राश्टपती का जो निर्वाचम a वो संसत के दोनों सद्रके सदस्यों के द्वारा एकल संकमनिये मत्पदिती के द्वारा किया जाता है यानि कि यह भी इंडारेक्ट वे में होता है जैसे कि राष्ट पती के उसमें होता है यानि कि इसमें डारेक्ट बोटिंग नहीं होती है इसमें इंडारेक्ट बोटिंग होती है इंडारेक्ट इन दा सेंस कि जिन प्रतिनिदी को आम जनताने चुना है वो प्रतिनिदी जाके भाट करेंगे आपने देखा राष्ट पती के तो वो संसत के चाहिए निर्वाचे सदस हैוף करते हैं नहीं है लेकिन इस चीज दियान लगप राष्ट पती के निर्वाचित और मनोने दोनों इसमें बोटिंग करेंगे यानि कि उपरास्ट पती क्या जो इलेक्षन होगा तो उसमें लोग सबाके और राज्य सबाके जो निर्वाचित निर्वाचित जो हैं और मनोने दोनों तरीके के सदर से जो हैं वह इसमें आके बोटिंग करेंगे जबकि रास्ट पती में इसा नहीं है उसमें सिर्फ मुद्वाचित सदर से मकने दे सकते हैं तो इस इस डिफ्रेंस को याद रखेगा इस पर कोशन बन जाते हैं बन चुके भी हैं और उमीद है कि आने वाले जो एक्जैम हैं उनमें आएं भी ठीक है यह जोड़ जोड़ से उसको ध्यान से सुनिएगा अनुचित 67 यान के आर्टिकल 67 उपरास्ट पती का कारकाल और पद से हटाने की प्रक्रिया के वारे में बात करता है उपरास्ट पती पद ग्रहन करने की तारीक से 5 वर्ष की अबदी तक पद्धारन करेगा ठीक है उपरास्ट पती को पद से हटाने की प्रक्रिया क्या होगी यह भी आपको बता देते हैं यह चीज तो राश्पति उपरास्ट पती में common है फांच वर्षी अबधी तक टीक ग्रहन की तारीख से पांच वर्षी अबधी तक हम देखते हैं हटाने की प्रकरिया क्या होगी उपरास्ट पती को पद से हटाने के प्रस्तावा सबसे पहले र तो धाफ के एक चौथाइज सध्यों के हस्ताक्षर हो फिर कितने एक चौथाइज सब्सक्राइब सभापती सुचना देना होगा वह सूचना देना होगा वह सूचना दी यह ठीक है क्योंकि जरूरी नहीं है आगे जाके सारी चीज़ें पास हो जाएं और वो गलती सावित हो आज तक तो ऐसा हुआ नहीं है लेकिन सूचना दे दी जाती है इसको कितने दिन पहले चौदा पंद्रा तो कितने हैं चौदा दिन पहले राजेसवा अगर अपने संख्य हो उसके प्रस्ताव को पारत करदे और लोग सभा की सहमति हो तो राश्पती को उसके पत से हटाया जा सकता है थोड़ी सी परकरिया है लेकिन थोड़ी घुमावगार है इसलिए थोड़ा ध्यान ने किएगा ठीक है फिर हम बात करते हैं आर्टिकल 68 की इसमें जो है वो उप्रास्ट्पती का पद रिक्त होने पर चुनाव यता शीग्र कराया जाए ठीक है उप्रास्ट्पती का जो पद है वो रिक्त पर चुनाव यता शीग्र कराये जाए और सब्सक्राइब्रास्ट्पती के वारे में की उपरास्ट्पती को उसके पदगी शपत राष्टपती दिलाते हैं ठीक है इसमें इंपोर्टन चीज जो है इंपोर्टन कुछ बताती हुए आपको कि भारत के प्रथम उपराश्पती डॉक्टर सरपली राधा कृष्णन और हामिद अंसारी को दो कारकाल के लिए भारत का उपराश्पती चुना गया था किसको डॉ सरपली राधा कृष्णन और हामिद अंसारी दो कारकाल के लिए भारत के उपराश्पती चुने गया और प्रश्णकान भारत के ऐसे उपराश्पती जिनकी म्रत्यों उनके कारकाल के दौरान ही हो गई अब एक चीज और बताना जाओंगी यह जो हमारे प्रथम राष्ट उपराश्पती ते डॉक्टर सर पर्ली राधा कृष्णन इन्हीं का जन्म दिन होता है पांस सितंबर यानिकी फिप्ट सेप्टैंबर को जिस दिन सिक्षक दिवस यानिकी टीचर्ज डे मना गया जाता है ठीक है इस चीज को भी आप लोग याद रखेगा आई होप मैंने लृट से आप लोग विडियो को देखिये उसको लाइक करें यार लाइक करने में उसे मुटताती है एक है क्लिक करना होता है ठीक है तो फ्ली banking भीना पाइए कि आपने डिस्लाइट क्यों किया है तो फिलाल इतना ही नेक्स्ट वीडियो में लोग फिर मिलते हैं थैंक्यू